मेहनत और किस्मत में कौन बड़ा होता है और किसकी वजह से एक इंसान को सफलता मिलती है? असल में दोनों ही ज़रूरी हैं। तो जब भाग्य साथ ना दे तो क्या करें? How can we change our destiny? भाग्य कैसे बदलता है? इस वीडियो का मेन मोटिव है कि अपने भाग्य को कैसे बदलें। हमारा कर्म बड़ा है या भाग्य बड़ा है? गीता में लिखा है कि तू कर्म कर, फल की चिंता मत कर, क्योंकि हमारा सही कर्म ही हमारा भाग्य बनेगा। दर्शकों, आज आपको पावर ऑफ पॉजिटिविटी का जादू सीखना है। Hi, this is Veena Kapil. नमस्कार, कैसे हैं आप? ईश्वर करे आप हमेशा खुश रहें, तंदुरुस्त रहें, खुशियां बांटते और बटोरते रहें। आपके अपने चैनल ज्योतिष क्योरी पर आपका हार्दिक स्वागत करती हूं और उन सब की तहे दिल से शुक्रगुजार हूं जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है या करने जा रहे हैं। कृपया बेल बटन को भी दबा दीजिए। आज जिनकी शादी की सालगिरह है तथा आज जिनका जन्मदिन है तथा उन सब को जिनके कदमों को आज सफलता ने चूम लिया है, उन सबको हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई। यदि आपको दुर्भाग्य के बंद गलियारों से बाहर आना है तो आपको केवल भाग्य के सहारे निठल्ले नहीं बैठे रहना। आपको अपने कर्मों पर ध्यान देना है, हमेशा पॉजिटिव रहना है। आज तक आपको जो कुछ भी मिला है उसके लिए उस ईश्वर का शुक्रगुजार होना है। आत्मा को स्वस्थ रखने के लिए हर रोज़ मेडिटेशन करनी है और मन को ईश्वर के साथ जोड़ना है, क्योंकि मन की एकाग्रता ही वह चाबी है जो भाग्य के बंद ताले को खोलेगी। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जागने की आदत डालें, योग अभ्यास, कसरत आदि करें। हर दिन नहा धोकर स्वच्छ कपड़े पहने, घर की साफ सफाई तथा अपने आसपास की स्वच्छता पर भी ध्यान दें। अपने जीवन में लक्ष्य अवश्य ही निर्धारित करें। किसी ने सच ही कहा है कि खुदी को कर बुलंद इतना कि खुदा पूछे बता बंदे तेरी रजा क्या है। हमें अपने थॉट्स और फीलिंग्स को हमेशा अपने कंट्रोल में रखना चाहिए। हमारी थॉट और फीलिंग में वह शक्ति है जो हमारी हर एक सिचुएशन को बदलने की शक्ति रखती है। जब हम लगातार एक थॉट पर फोकस करते हैं और लगातार प्रयत्नशील हो जाते हैं, हार नहीं मानते, तब अंततः हम वह भी प्राप्त कर लेते हैं जो हमारे भाग्य में नहीं लिखा होता।
पिछले जन्मों में हमने जो कर्म किए, उन कर्मों का फल ही हमारा भाग्य बनकर आज हमारे साथ आया है। तो फिर सोचिए, हमारे इस जन्म के कर्म कैसे व्यर्थ जाएँगे? वे भी कहीं ना कहीं हमारा भाग्य बन जाएँगे। एक छोटी सी कहानी है कि दो राज्यों की सीमा पर एक त्रिकालदर्शी साधु महात्मा रहते थे। उनकी भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होती थी। दोनों राजा अक्सर कोई बड़ा फैसला करने से पहले उस महात्मा जी से संपर्क कर लेते थे। एक दिन एक राजा के मन में अपने राज्य के विस्तार की इच्छा पैदा हुई तो उस राजा ने महात्मा जी से पड़ोसी राजा से युद्ध करने की इच्छा बताई और अपनी हार या जीत के बारे में पूछा। तो महात्मा जी ने कहा कि तुम्हारे पुराने कर्मों के कारण तुम्हारे भाग्य में हार निश्चित है। अब राजा बहुत चिंतित हुआ, किंतु उसे अपनी हार का कारण भी दिखाई दे गया था। सो उसने महात्मा जी का शुक्रिया किया और दिलो जान से युद्ध के अभ्यास में कूद गया। उसने अपने सैनिकों की सारी सुख सुविधाओं का ध्यान रखा तथा युद्ध का कड़ा अभ्यास भी किया। सैनिकों को युद्ध जीतने के फायदे भी बताए। रोज के अभ्यास की चर्चा पड़ोसी राज्य में भी होने लगी तो दूसरा राजा भी उन्हीं महात्मा जी के पास पहुँचा और इस युद्ध का परिणाम पूछा तो महात्मा जी ने बताया कि तुम्हारे भाग्य में जीत निश्चित है। राजा संतुष्ट हो गया और मौज मस्ती में डूब गया। अब जे जानते हुए भी कि युद्ध करीब है, उसने अपने सैनिकों को कोई युद्ध का अभ्यास नहीं कराया। अंत में युद्ध का परिणाम उसके विरुद्ध गया। जिस राजा की हार की भविष्यवाणी हुई थी तथा जब वह राजा जीत गया तो उसने महात्मा जी से पूछा कि आपकी भविष्यवाणी गलत कैसे हो सकती है? महात्मा बोले, मैंने वो कहा था जो तुम्हारे भाग्य में लिखा था, किंतु तुमने अपनी मेहनत से, अपने कर्मों से अपने भाग्य को ही बदल दिया, क्योंकि तुमने अपने भाग्य से ज़्यादा अपने कर्मों पर ध्यान दिया और युद्ध जीत लिया। किंतु जिसकी जीत निश्चित थी वह राजा भाग्य के सहारे बैठ गया। उसने अपना कर्म ही नहीं किया, निठल्ला हो गया, अभ्यास ही नहीं किया, युद्ध हार गया। जो उसके भाग्य में था उसे वह भी नहीं मिला। ये बात सच है कि सब कुछ हमारे हाथ में नहीं होता।
लेकिन ये भी सच है कि बहुत कुछ हमारे हाथ में भी होता है, किंतु हम भाग्य के भरोसे रहकर पूरा जीवन रोना चुन लेते हैं। अगर हम आज किसी समस्या में हैं तो हमारे पुराने कर्मों के कारण ही हैं, और अगर हम कल इस समस्या से निकलेंगे तो अपने आज के अच्छे कर्मों के कारण ही निकलेंगे। हमारे आज के कर्म हमारे कल के भाग्य की नींव बनेंगे। अंत में आपको मैं एक ज्योतिषीय टिप देती हूँ। सब प्रयत्न करने के बाद भी आपके भाग्य का ताला नहीं खुल रहा तो खोलिए अपने भाग्य का बंद ताला और शुक्रवार बाजार को जाकर एक नया ताला चाबी सहित लाएं, किंतु एक बार भी उस चाबी को प्रयोग नहीं करना है। उसी तरह उस बंद ताले को रात को किसी स्टूल आदि पर रखकर अपने सिरहाने के पास रख लें। सुबह नहा धोकर मंदिर जाएं तथा उस बंद ताले की को चाबी सहित प्रभु चरणों में रखकर प्रार्थना करें कि आपका भाग्य भी खुल जाए। बाद में जब भी कोई उस ताले को खोलेगा आपका दुर्भाग्य चला जाएगा। कृपया वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य कर दें। बेल आइकन को भी दबा दें। अपने कमेंट्स के द्वारा मेरा मार्गदर्शन अवश्य करें। आपने वीडियो को अंत तक देखा, आपके भरपूर प्यार के लिए तथा अपना कीमती समय देने के लिए आपका धन्यवाद। तो मिलती हूँ आपसे। टेक केयर। ओम नमः।